फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं हिंदी में शब्दों का उच्चारण स्थान। जैसा कि हम जानते हैं कि हिंदी में स्वर और व्यंजन होते हैं और जिनके उच्चारण का अपना अलग अलग स्थान होता है। जैसे कंठ से क, ख, ग, घ, ङ, जो कंठ से उच्चारण होता है। तालव्य से च, छ, ज, झ, ञ, अ, जो तालव्य से होता है उच्चारण। और मूर्धन्य से ट, ठ, ड, ढ, ड़ मूर्धन्य से होता है। दंत से जैसा कि जानते हैं, दंत से त, थ, ध, न दंत से उच्चारण होता है। ओष्ठ या ऊँट, ऊँट से प, फ, ब, भ, म, जो ओष्ठ से उच्चारण स्थान है। आप जैसा कि बच्चों आपको पता होगा कि अंतस्थ व्यंजन होते हैं यर ल व, ऊष्म व्यंजन या संघर्षी व्यंजन जिसको कहते हैं, बड़ा सा, षटकोण सा, छोटा सा और हल, ये ऊष्म व्यंजन होते हैं। संयुक्त व्यंजन, संयुक्त अक्षर, छत्री, अत्र और ज्ञ होता है। इसको आप एक ट्रिक के माध्यम से भी याद कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता होगा इंग्लिश में छत छतरी को कैसे लिखते हैं, के एस एच, तो इसमें इसमें के से हो गया क, के से हो गया क, क से मिलके क और षटकोण स, एस एच से हो गया षटकोण स, ये दोनों से मिला के छतरी बनता है। और त्र, त्र को हम देखेंगे कि इसमें टी आर त्र, त्र से त र प्लस र, ये दोनों को मिला के त्र बनता है। और ज्ञा, ज्ञा को देखेंगे ज और अ मिला के बनता है ज्ञा। इस तरह से ट्रिक के माध्यम से हम संयुक्त अक्षर को याद रख सकते हैं कि ये कौन-कौन अक्षर से मिलके बना है। रचना के आधार पे जैसा कि आपको पता होगा, रचना के आधार पे शब्द तीन प्रकार के होते हैं, रूढ़, योग, योगरूढ़, यौगिक। और उत्पत्ति के आधार पे शब्द के भेद चार तरह के होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी शब्द। Thank you.